नमस्कार, D5 channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं yoga कोच arjun tiwari जी। अर्जुन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
अर्जुन जी, yoga क्यों करना चाहिए?
yoga सबसे पहले मैम मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे दूँ yoga के बारे में कि yoga जो है सेल्फ रियलाइजेशन, जिसे हम कहते हैं कि हमें अपना खुद के बारे में खुद को जानना, इसे हम yoga से जोड़ते हैं कि खुद को कैसे जानें।
जी। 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 जी।
तो योग का जो विषय है, सब्जेक्ट है, इसमें हम इसका जो अर्थ है वो इससे लिए योग मीन्स जोड़ना या मिलाना, किसका आत्मा का परमात्मा से मिलाना ही योग कहा गया है।
जी। जी।
तो इससे हम अपनी आत्मा का ज्ञान प्राप्त करते हैं और आत्मा का परमात्मा से मिलन ही जिस तरह से योग बताया गया है उसके बारे में जानकारी लेना ही योग है।
जी। जी। तो yoga करना क्यों ज़रूरी है?
yoga <clears throat> सबसे पहले yoga करना, yoga का विषय जो है ये अपने आप में बहुत बड़ा विषय है, बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है। जैसे कि एक हम पेड़ ले लेते हैं, उसकी काफ़ी ब्रांचेस होती हैं।
जी।
yoga का सब्जेक्ट भी ऐसे ही है, इसकी बहुत सारी शाखाएँ हैं।
जी।
जैसे एक वृक्ष की शाखाएँ होती हैं, इसमें मंत्र योग, लय योग, भक्ति योग, भक्ति योग, सॉरी, बहुत सारे योग हैं जिन्हें इसमें शामिल किया गया है।
बहुत सारे योग हैं इसके अंदर। जी। जी।
इसलिए यह विषय जो है बहुत ही बड़ा और विशाल विषय है, जिसमें कि भक्ति योग में हम देखते हैं भक्ति से रिलेटेड जिसमें योग आता है, साधना आती है कि योग साधक जो है वो आ, साधना, योग साधना के द्वारा अपने आप को ईश्वर के साथ जोड़ने में समर्थ हो पाता है।
जी। ईश्वर के साथ जोड़ने, आत्मा की शुद्धि करने, इसके लिए हम योग का उपयोग करते हैं।
जी।
साथ ही साथ क्या योग से बीमारियाँ भी कुछ हद तक रोकी जा सकती हैं?
जी बिल्कुल, योग जो है अपने आप में एक थेरेपी भी, इसको हम एज अ थेरेपी यूज़ करते हैं, क्योंकि बीमारियों का समाधान करने में योग बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है।
जी। जी।
इसमें कुछ तरह कई आसन हैं, कई मेडिटेशन एक्सरसाइजेज हैं, प्राणायाम है, surya namaskar है, जिसके द्वारा हम बीमारियों का भिन्न भिन्न अलग अलग तरह की बीमारियों का हम खात्मा कर सकते हैं योग से।
जी। जी। तो आज आप हमें किस बीमारी के बारे में बताएंगे कि जिसको हम योग के द्वारा control कर सकते हैं?
आज हमारा जो विषय रहेगा वो मधुमेह, diabetes, जिसके बारे में आपने सुना होगा, जो कि भारतवर्ष में बहुत ही ज़्यादा आजकल एक महत्वपूर्ण विषय है diabetes, जो कि एक भयानक समस्या के रूप में सामने आ रही है, जिससे कि हर साल में, हर ईयर हम देखते जा रहे हैं कि इसकी जो गिनती है वो बढ़ती जा रही है।
जी। जी। जी।
काफ़ी पेशेंट्स हैं, काफ़ी जो diabetes से ग्रस्त हैं और इनके केसेस जो हैं ये बढ़ते जा रहे हैं।
जी।
इसके, इसमें डेथ रेट जो है बढ़ता जा रहा है diabetes की वजह से, क्योंकि इस, क्योंकि ये एक जो डिजीज़ है diabetes, ये कंट्रोलेबल नहीं है, ये क्योरेबल नहीं है।
जी। जी। क्यों जी।
इसको हम control कर सकते हैं लेकिन इसको क्योर नहीं कर सकते।
जी। तो क्या योग करने से diabetes कुछ हद तक या बहुत ज़्यादा हद तक कम की जा सकती है?
जी बिल्कुल, diabetes से हमें योग कैसे मुक्ति दिलाता है, इसका हम इसके बारे में हम इसी तरह से जान सकते हैं कि हम मेडिसिन के द्वारा हम लोग आजकल diabetes के इलाज में मेडिसिन की ज़रूरत जो है बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं मेडिसिन पे।
जी।
तो उसके लिए एक जो फॉर एग्जांपल हम नॉर्मल व्यक्ति की बात करते हैं जहाँ वो चाहता है कि उसे टाइम नहीं है उसके पास, मेन दिक्कत जो है समय की है, तो वो मेडिसिन लेकर के अपने आप को तंदुरुस्त रखने की या diabetes जैसी बीमारी को control करने की कोशिश करते हैं, जिसमें कि वो असमर्थ रहते हैं क्योंकि जो मेडिसिन है वो उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं हमारी बॉडी पर।
जी। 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 जी बिल्कुल। जी।
लेकिन योग एक ऐसी चीज़ है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
जी।
इससे हम अपने आप को, अपने मन को शारीरिक और मानसिक दोनों तौर से बचाव और तंदुरुस्त रख सकते हैं।
जी। तो diabetes अगर किसी को हो जाती है तो उसे क्या करना चाहिए, कौन सा आसन करना चाहिए?
diabetes के लिए योग में सबसे महत्वपूर्ण कुछ एक्सरसाइजेस हैं, कुछ आसन हैं, कुछ प्राणायाम हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण कपालभाति क्रिया है।
जी। जी। जी।
कपालभाति क्रिया ही एक ऐसी क्रिया है जो कि diabetes यानी कि मधुमेह के मरीज़ के लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध हुई है। डायबिटी diabetes की इलाज के लिए हम लोग कपालभाति जो exercise है इसका अभ्यास 15 से 10 मिनट तक उनको देते हैं करने के लिए। बिगिनर्स के लिए जब हम उनको इसका अभ्यास बताते हैं तो वो 5 मिनट 2 मिनट धीरे धीरे जो है इसका अभ्यास शुरू करते हैं।
जी।
कपालभाति एक ऐसी क्रिया है जिसे करने से सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा diabetes के बारे में इंट्रोडक्शन दे दूं कि ये जो बीमारी है इसमें ब्लड में ग्लूकोज जो लेवल है, suger का जो लेवल है वो इंक्रीज़ हो जाता है, बहुत टू मच यानी कि ज़्यादा बढ़ जाने पे ही ये बीमारी से जो है व्यक्ति ग्रस्त हो जाता है।
जी। जी।
इसमें पैंक्रियास नामक एक ग्लैंड है हमारी शरीर में, जिसमें जो कि insulin नामक एक हार्मोन जो है प्रोड्यूस करता है और उसके प्रोड्यूस होने में इन पैंक्रियास की प्रोडक्शन, पैंक्रियास का जो काम है वो insulin को प्रोड्यूस करना है।
जी। जी। जी।
लेकिन जब insulin का insulin अपना पैंक्रियास अपना काम सही मायने में नहीं कर पाते, यानी कि पैंक्रियास में हमें दिक्कत शुरू हो जाती है पैंक्रियास ग्लैंड में, तो वो प्रॉपर मात्रा में insulin प्रोड्यूस नहीं कर पाते, तब जाकर के ये बीमारी जो है diabetes मधुमेह एक व्यक्ति को परेशान या उससे ग्रस्त हो जाता है।
जी। जी। जी।
तो आप yoga में हमें ऐसे कौन से आसन बताएंगे जिससे कि हम diabetes पे control पा सकें?
आसन, आसनों की जब बात करते हैं तो इसमें बेसिकली हम लेकर चलते हैं ट्विस्टिंग पोजेस और कुछ ऐसे फॉरवर्ड बेंडिंग पोजेस जिससे कि आपके पैंक्रियाज जो हैं उनकी exercise हो, उनको मसाज मिले और उसकी जो प्रोडक्शन है वो अपना काम सही ढंग से कर पाएँ।
जी।
तो इसमें हम सबसे पहले अर्धमत्स्येंद्रासन, जिसे हम हाफ स्पाइनल ट्विस्ट भी कहते हैं, यह आसन बहुत ही लाभकारी है।
जी। जी। जी।
इसके अलावा योग मुद्रासन है जो इसमें हेल्प करता है।
जी। जी।
योग मुद्रासन में कई तरह की वेरिएशंस जो हैं हम एक व्यक्ति को या मरीज़ को जो diabetes से ग्रस्त है उनको देते हैं जिससे कि वो इसमें समाधान पा सकें। इसके अलावा भुजंग आसन है, धनुरासन है।
जी।
ये आसन योग के द्वारा हम diabetes से ग्रस्त या मधुमेह से ग्रस्त व्यक्ति को इससे इलाज करते हैं, इससे समाधान पाते हैं।
जी। तो आप हमें ये आसन करके बताएं और समझाएं साथ के साथ कि इसे ऐसे किया जाता है।
जी ज़रूर, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये जो आसन है इनके बारे में थोड़ा डेमो दे करके आपको बताऊंगा। diabetes के लिए जो आसन महत्वपूर्ण हैं आज हम उनके बारे में आपको बताएंगे, जिससे कि हर एक उम्र का व्यक्ति diabetes से ग्रस्त है, जिस जिसे diabetes की बीमारी है, वो उसमें उसके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकते हैं। ये आसन बहुत ही सिंपल और बेसिक आसन है जो कि हर व्यक्ति कर सकता है। इसमें पहला आसन जो कि मधुमेह से ग्रस्त व्यक्ति के लिए हेल्पफुल है वो है योग मुद्रासन। इसकी कई वेरिएशंस हैं जिसमें से एक वेरिएशन हम आपको करके दिखाएंगे। इसके लिए पहले दंडासन में बैठ जाएं, उसके बाद अपने दोनों हाथों को सीधे रखें, कमर और गर्दन सीधी। फिर अपने बाएं पैर को मोड़ते हुए दाएं पैर को मोड़ते हुए वज्रासन में बैठ जाएं। वज्रासन में बैठने के बाद दोनों हाथों को फोल्ड करके अपनी नाभि पर रखें और एक्सहेल करते हुए सांस को बाहर छोड़ते हुए नीचे की ओर जाएं। इसमें कुछ देर होल्ड करने के पश्चात दोबारा वापस आएं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इससे आपके पैंक्रियास जो ग्लैंड है उनको मसाज मिल रही है उसको, इसीलिए ये जो आसन है मधुमेह से ग्रस्त व्यक्ति के लिए बहुत ही हेल्पफुल आसन है। इसे एक और तरीके से भी किया जा सकता है जिसमें हम अपने दोनों हाथों को दाएं के ऊपर बायां हाथ रखकर कर सकते हैं। एक बार दोबारा से सांस बाहर छोड़ते हुए एक्सहेल करते हुए डाउन फॉरवर्ड बेंड करें। इसमें कुछ देर होल्ड करने के पश्चात दोबारा वापस आएं और इनहेल करें।
दूसरा आसन भुजंग आसन, जिसे कि कोबरा पोज भी कहा जाता है। इसके लिए पहले ज़मीन पर पेट के बल लेट जाएं, फिर अपने दोनों हाथों को अपने कंधों के पास लाएं और आपके पैरों के पंजे बिल्कुल पीछे की तरफ खिंचे हुए होंगे तथा आपके दोनों पैर आपस में मिले हुए होंगे। इसके बाद धीरे से सांस अंदर भरते हुए ऊपर की ओर जाएं। इसमें कुछ देर रोकने के पश्चात वापस आएं और एक्सहेल करें। इसे करते समय आपने अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग इसे इसका प्रयास करना है। जितनी देर आप होल्ड कर सकते हैं उतनी देर आप कीजिए। धीरे से वापस। इसका अभ्यास तीन से चार बार करें, फिर वापस। तीसरा आसन अर्ध मत्स्येंद्रासन। इसके लिए दोनों पैरों को सामने की ओर रखें, दंडासन में बैठ जाएं। अपने बाएं पैर को मोड़ते हुए नीचे की ओर से और दाएं पैर को ऊपर से और ऊपर की ओर से क्रॉस करके लाएं। उसके बाद अपनी बॉडी को पीछे की ओर, जो पैर आपने ऊपर की ओर मोड़ा है उसी तरफ आपको बॉडी को ट्विस्ट करना है। ट्विस्ट करने के बाद अपना हाथ ऊपर से क्रॉस करते हुए अपने पैर को पकड़ें और पीछे देखने की कोशिश करें। इस आसन में कुछ देर होल्ड करने के पश्चात दूसरी ओर से भी यह आसन दोहराएं, अर्धमत्स्येंद्रासन। इसके अलावा तीसरा आसन जो है, चौथा आसन, उसका अभ्यास करेंगे जो कि है वक्रासन, बेसिक पोज। पहले दाएं पैर को फोल्ड करें, अपनी बॉडी को पीछे की ओर ट्विस्ट करें। जैसा कि आप देख सकते हैं इसे आसानी से हर कोई कर सकता है। इसमें कुछ देर होल्ड करने के पश्चात वापस आएं। फोर्थ आसन, चौथा आसन धनुरासन। इसके लिए भी लेट जाएं, पेट के बल लेटते हुए दोनों पैरों को मिलाएं और अपने हाथों से अपने पैरों के टखनों को पकड़ें और बॉडी को इनहेल करते हुए ऊपर की ओर उठाएं। इसमें कुछ देर होल्ड करने के पश्चात वापस आएं।
यह आसन भी मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत ही लाभदायक आसन है। इस तरह से अगर आप इसका अभ्यास करेंगे तो आप मधुमेह से निजात पा सकते हैं, control कर सकते हैं। धन्यवाद।
आज हमें अर्जुन जी ने जो आसन करके दिखाए हैं, इन्हें आप अपने घर पे ज़रूर आजमाएं। इनको करने से आपकी diabetes काफ़ी हद तक control हो जाएगी, आपको रोज़ दवाई खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन इनका प्रयोग निरंतर कीजिएगा। अर्जुन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे स्टूडियो में आए।
धन्यवाद।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।